नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल पीएफपी में। आज हम आईजीएल के बारे में चर्चा करने वाले हैं। मार्केट में पिछले कुछ दिनों से अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। आज थोड़ी सी रिकवरी शुरुआत में देखने को मिली, लेकिन एट the end वापस हमें nifty रेड में क्लोज होता हुआ नजर आया, गिरावट देखने को मिली। लेकिन आईजीएल देखिए आपको स्ट्रॉन्ग नजर आता है, ऑलमोस्ट आठ परसेंट की तेजी ऐसी मार्केट में देखने को मिली है। तो इसका रीजन क्या है ये तो मुझे नहीं पता है। रिजल्ट जल्दी आने वाले हैं, डिविडेंड अनाउंस हो सकता है, इसके कारण शायद हमें स्टॉक में तेजी देखने को मिली है। लेकिन ऐसी सिचुएशन में एज ए retail investor में क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले फंडामेंटल्स पे फोकस करते हैं। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो सीएनजी से 70.2% का रेवेन्यू आता है और पाइप नेचुरल गैस यानी कि पीएनजी से 29.8%। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, एनसीआर से 100% का रेवेन्यू आता है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, आरओई 18% है, आरओसी 20% के आसपास है, जो कि अपने एवरेजेस से नीचे है, अच्छी बात नहीं है। नेट प्रॉफिट मार्जिन आप देख सकते हैं लेटेस्ट है 23.73%। ये लेटेस्ट मतलब एफ वाई ट्वेंटी वन का डेटा है, लेकिन इसके बाद बहुत से चेंजेस देखने को मिले हैं। नेचुरल गैस के प्राइसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं और मार्जिन्स आपको ड्रास्टिकली नीचे जाते हुए नजर आए हैं। डेट टू इक्विटी जीरो है, कंपनी पर कोई कर्जा नहीं है, ये अच्छी बात है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ओवरऑल अच्छी ग्रोथ चल रही थी, कोविड की वजह से रेवेन्यू प्रॉफिट दोनों में गिरावट देखने को मिली, लेकिन ओवरऑल पिछले कुछ सालों में कंपनी ने अच्छी ग्रोथ दिखाई है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 45%, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है। Mutual fund 8%, other DII 8%, FII 20%, retail and other category 18%। तो ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा नजर आता है। प्रमोटर के पास भले ही 50% से कम की इक्विटी है, लेकिन बाकी में आपको इंस्टीट्यूशंस का इंटरेस्ट अच्छा नजर आता है। एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें, 30 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया है, जिसमें से 70% का मानना है कि स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 85% का अपसाइड है, मीडियन है 39% का अपसाइड और लोअर साइड पे देखिए 20% की गिरावट बताई जा रही है। ये बस रिसेंटली एक्चुअली ये टारगेट आया है, कुछ, कुछ ही दिन हुए रहेंगे कि किसी ने ये तीन सौ रुपये का टारगेट दिया है और टारगेट देते ही स्टॉक आपको आठ परसेंट भागता हुआ नजर आया। 24,000 करोड़ की मार्केट कैप है, 17 का पीई रेशियो है, तो वैल्यूएशन तो ऑब्वियसली हमें यहाँ पर अट्रैक्टिव नजर आता है, लेकिन ऑयल एंड गैस सेक्टर में आपको यही वैल्यूएशन नजर आता है। ये भी एक्चुअली थोड़ा बहुत हायर साइड पे है। दूसरी जो कंपनीज आप देखेंगे ऑयल एंड गैस में आपको 10, 8, 12 ये पी रेशियो पर ही ट्रेड करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक बिजनेस हमें नजर नहीं आता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि आईजीएल में भारी गिरावट देखने को मिली। स्टॉक ने यहां पर अप्रॉक्सीमेटली 320 के आसपास सपोर्ट लिया, स्टॉक में एक बाउंस बैक देखने को मिला। 400 के लेवल से स्टॉक हमें वापस नीचे आता हुआ नजर आया, फिर से स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। 20 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर की क्लोजिंग दिखाई पड़ती है, 50 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर गया ज़रूर था, लेकिन यहाँ पर थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली। बाइंग के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे अच्छे खासे वॉल्यूम में हमें बाइंग होती हुई नजर आई है। बहुत ज़्यादा अच्छा वॉल्यूम नहीं है, लेकिन फिर भी एक डिसेंट वॉल्यूम नजर आता है। डेली आर एस आई 54 है, यहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम नजर आता है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 20 वीक्स के मूविंग एवरेज ने 200 वीक्स के नीचे का क्रॉसओवर कर दिया है। तो आप समझ सकते हैं कितनी भयंकर वीकनेस यहाँ पर देखने को मिलती है। वीकली आर एस आई भी 40 का लेवल है, अब भी यहाँ पर वीकनेस है, उसमें कोई डाउट नहीं है। मंथली चार्ट के बारे में बात करें तो मंथली चार्ट पर आप देख पाएंगे कोविड के टाइम पे भी जो मंथली क्लोजिंग हमें देखने को नहीं मिली थी, वो मंथली क्लोजिंग आपको यहाँ पर होती हुई नजर आती है। वीकनेस है, उसमें कोई डाउट नहीं है। मंथली चार्ट पे स्विंग के नीचे यहाँ पर क्लोज हो चुका है और अब भी उसके नीचे ही ट्रेड कर रहा है, तो ट्रेंड तो हमें अब भी वीक नजर आता है। मंथली आर एस आई 41 का लेवल है, यहाँ पर भी हमें वीकनेस नजर आती है। इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें तो सबसे पहले सपोर्ट डिस्कस कर लेते हैं। 320 के आसपास का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। भारी सेल ऑफ के बाद यहीं से स्टॉक आपको रिटर्न होता हुआ नजर आया था, तो यहाँ पर ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिलहाल स्टॉक हमें 340 के आसपास से रिटर्न होता हुआ नजर आया, तो अप्रॉक्सीमेटली 320 से करके 340 का ये जो जोन है हमारे लिए एक सपोर्ट जोन बन जाता है। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको जो भारी सेल ऑफ देखने को मिला, एक छोटा सा बाउंस आया था, फिर से ये नीचे गया था, ये लेवल 400 का लेवल था। उसके बाद यहाँ से जो तेज़ी देखने को मिली, 400 से स्टॉक रिटर्न हुआ, यहाँ पर डबल टॉप बनाने के बाद आपको गिरावट देखने को मिली, तो 400 410 का लेवल ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस एरिया हो जाता है, रेजिस्टेंस जोन हो जाता है। तो इन दोनों लेवल्स को ध्यान में रख के ही काम करना है। शॉर्ट टर्म के बारे में बात करें, जब तक स्टॉक 400 के ऊपर नहीं जाता है तब तक के लिए यहाँ पर बुलिश नहीं होना चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए भी नहीं होना चाहिए। और ओवरऑल ट्रेंड यहाँ पर बात करें अब भी वीक ही चल रहा है। मिड टर्म के बारे में बात करें तो यहाँ पर ट्रेंड एस्टैब्लिश होने देना चाहिए। ट्रेंड एस्टैब्लिश होने से मेरा क्या मतलब है, यहाँ पर ये जो वीकनेस देखने को मिली है जो कि मैंने आपको मंथली चार्ट पे दिखाई है, ये बहुत ही ज़्यादा भयंकर वीकनेस है। तो वीकली चार्ट पे भी हमें यहाँ पर खरीदारी करनी है, यानी कि मिड टर्म के लिए अगर हमें खरीदारी करनी है, पोजिशनल ट्रेडिंग एक आध साल के लिए, छः महीने के लिए अगर खरीदना है, 20 25 40 परसेंट के रिटर्न्स अगर हम एक्सपेक्ट करते हैं तो यहाँ पर एक अच्छा खासा कंफर्मेशन होना ज़रूरी है कि अब ये ट्रेंड बुलिश हो चुका है। उसके लिए स्टॉक को ये 400 का लेवल तो तोड़ना ही पड़ेगा। 400 के लेवल के बाद सपोर्ट लेकर वापस ऊपर जाएगा, तब हम ये मान सकते हैं कि ये स्टॉक अभी एक्चुअली इसका ट्रेंड बुलिश हो चुका है। ट्रेंड अलग बात होती है, मोमेंटम अलग बात होती है। ट्रेंड अभी भी काफ़ी ज़्यादा बियरिश है, तो जब तक ये 400 के ऊपर जाकर 400 पर रिटेस्ट करके ऊपर नहीं जाता है तब तक यहाँ पर मिड टर्म के लिए पोजीशन बनाने से बचना चाहिए। और लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें, मेरा पर्सनली मानना है अभी अवॉइड करना चाहिए। मैंने कई वीडियोस में आपके साथ शेयर भी किया है कि आईजीएल को बिजनेस को लेकर मैं बुलिश हूँ। ये जो पूरा सीएनजी का बिजनेस है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज का बिजनेस है, यहाँ पर आपको अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है नो डाउट, क्योंकि डायरेक्टली ईवी पर शिफ्ट हो जाना मुश्किल होने वाला है। हम पेट्रोल डीजल से डायरेक्टली ईवी पर शिफ्ट नहीं हो पाएंगे। यहाँ पर क्लीनर फ्यूल्स में आपको नेचुरल गैस का उपयोग करना ही पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। लेकिन मार्केट अभी डायरेक्टली ईवी पर ज़्यादा फोकस कर रहा है, इसलिए मेरा मानना है कि यहाँ पर अभी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा नहीं करना चाहिए। वैसे भी जब हम इसे डिस्कस करते थे दो से पाँच साल के लिए डिस्कस, डिस्कस करते थे, लेकिन वो भी मार्केट लगता है कि ज़्यादा इसे फेवर नहीं करने वाला है, डायरेक्टली ईवी पर शिफ्ट हो चुका है, तो इसीलिए मैं पर्सनली यहाँ पर अवॉइड करना चाहता हूँ। और अब भी ये स्टॉक सेल ऑन राइज वाला स्टॉक है, चार सौ पर निकल सकते हैं, साढ़े चार सौ पर निकल सकते हैं। जब तक ये स्टॉक में आपको एक बुलिश ट्रेंड बनता हुआ नज़र नहीं आता है तब तक के लिए ये स्टॉक हमारे लिए सेल ऑन राइज वाला स्टॉक है। यहाँ पर हमें बाय ऑन डिप्स की बजाय सेल ऑन राइज पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो फंडामेंटल्स अच्छे हैं, कोई डाउट नहीं है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा है, ग्रोथ भी अच्छी है, वैल्यूएशंस भी अट्रैक्टिव है, डीआईएस का स्टेक भी बढ़ रहा है और most of the analyst bullish नजर आते हैं। नेगेटिव्स के बारे में बात करें तो टेक्निकल्स वीक चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा वीक चल रहे हैं, मंथली चार्ट पे भी वीक हैं। एफआईआई का स्टेक कंटिन्यूसली कम हो रहा है, रिटेलर्स का स्टेक बढ़ता जा रहा है और बिजनेस भी हमें फ्यूचरिस्टिक नज़र नहीं आता है। तो ऐसी सिचुएशन में करना क्या चाहिए, शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए वीक है, अवॉइड करना चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए भी यहाँ पर फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने से यहाँ पर बचना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। आपका क्या व्यू है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और मेरे हिसाब से टेक्निकली तो ये स्टॉक अभी सेल ऑन राइज वाला ही दिखाई पड़ता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.